नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फिजिक्स का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर। आज हम फिजिक्स के क्वेश्चन को स्टडी करेंगे एंड देखेंगे कि जो हम आपको करवा रहे हैं क्या वो सिलेबस के अकॉर्डिंग है या जो हम आपको करवा रहे हैं वो सिलेबस से आउट ऑफ द सिलेबस है। ओके, तो ये हम चेक करेंगे एंड यहाँ से आपको क्वेश्चंस भी पता लग जाएंगे किस तरह से एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ से आपको ये भी कंफर्म और सेटिस्फेक्शन भी हो जाएगी कि जो हमें हम यहाँ पे करवाया जा रहा है वो सही है या गलत है। ओके, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फर्स्टली हमारे पास क्वेश्चन आता है, when white light passes through prism the colour which bend the least. तो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन था कि जब प्रिज्म में से जो वाइट लाइट है वो पास होती है तो आपको पता है जो लाइट है वो आपके पास ड्यू टू डिस्पर्सन वो सेपरेट होती है आपके पास एंड वो आपके पास सेवन कलर्स में निकलती है। सो सबसे ज़्यादा बैंड कौन होती है, सबसे कम बैंड कौन होती है? तो सबसे ज़्यादा जो बैंड आपके पास होती है वो होती है वायलेट एंड सबसे कम होती है रेड। तो यही इन्होंने पूछा था कि सबसे कम बैंड कौन होती है, रेड। नेक्स्ट चलते हैं और लेबोरेटरी थर्मामीटर। ये क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल था बट ये क्वेश्चन भी हमने आपको करवाया है जब हमने थ्योरी की थी, क्वेश्चन नहीं करवाया, थ्योरी में इसको डिस्कस किया है। तो जो आपके पास यहाँ पे पूछा गया था जो लेबोरेटरी थर्मामीटर है, इन्होंने कहा है जो मार्क कर रहा है 50 से 51 डिग्री सेल्सियस शो कर रहा है। तो आपको बताना है this mean that thermometer can correctly up to. तो जो थर्मामीटर है आपके पास वो एकदम करेक्टली कितनी वैल्यू को शो कर सकता है। तो अगर जो आपके पास थर्मामीटर है जैसे यहाँ पे इन्होंने शो किया था तो उसमें फाइव स्मॉल डिवीज़न थी। ओके, और laboratory thermometer show five small division between the mark, यानी जो आपके पास फिफ्टी एंड इसके बीच में जो है फाइव मार्क हैं, one two three four and five, यानी गैप जो है फाइव मार्क के हैं and fifty one degree Celsius and this mean that thermometer can read. तो आपको बताना था कि ये कितने तक जो है मेज़र कर सकता है आपके पास। तो गाइज अगर फाइव मार्क होंगे तो आपको पता है जो टेम्परेचर वो टेन तक चलेगा, जैसे fifty point one, fifty point two, fifty point three, it mean कि वो आपके पास कितना जो है मेज़र कर सकता है। तो वो आपके पास जो एक्यूरेटली मेजर कर सकता था वो था फिफ्टी पॉइंट टू, क्योंकि टू टू के गैप के ऊपर थे सारे, टू फोर फाइव। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट हमारे पास SI unit of calorific value, जो आपके पास कैलोरीफिक वैल्यू है कि कितनी हमने जो है हीट बर्न की है। सम टाइम आपको कैलोरी निकालने को आ जाती है तो कितनी वहाँ पे हीट निकली है एंड कितनी आपने उसको सप्लाई की है उसको आप डिवाइड करोगे एंड आपके पास आ जाएगा। तो यहाँ पे जो राइट आंसर बना था आपके पास जूल पर केजी जो थे इसके आपके पास यूनिट थे। ओके, ये थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन था क्योंकि अगर आप देखोगे तो सभी जो है आपको कैलोरी वैल्यू के यूनिट लगेंगे।
नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following planet has no natural satellite. अब फिजिक्स जो है आपको पता है सोलर से भी रिलेटेड है, तो वहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन आया था कि किसके पास जो है सैटेलाइट नहीं है, तो आपके पास जो मरकरी एंड वीनस है उनके पास कोई भी सैटेलाइट अवेलेबल नहीं है, नेचुरल सैटेलाइट। सो वीनस तो था आपके पास यहाँ पे राइट आंसर था। नेक्स्ट हमारे पास power of which lens is negative. तो आपसे यहाँ पे पूछा गया था कि कौन सी लेंस की पावर जो है आपके पास नेगेटिव होती है। तो गाइस जो आपके पास कनकेव लेंस है उसकी आपके पास पावर एंड फोकस लेंथ जो है वो नेगेटिव होती है। Okay, power and focus length concave की दोनों की दोनों नेगेटिव होती है। नेक्स्ट था, काफ़ी इजी क्वेश्चन था, the least distance of a distinct vision for a young adult with normal vision कितना होता है, 25 centimetre. And velocity of sound is maximum. तो जो साउंड है आपके पास वो किस तरह से ट्रैवल करती है, वो आपके पास हमने दो वेव्स पढ़ी थी, लॉन्गिट्यूडनल एंड ट्रांसवर्सल। तो जो आपके पास ट्रांसवर्सल थी वो as a trough and crest में चलती है, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। बट जो साउंड वेव्स थी आपके पास वो आपके पास लॉन्गिट्यूडनल वेव थी जो कि वाइब्रेशन के थ्रू चलती है। It mean जितनी ज़्यादा डेंसिटी होगी उतनी ही ज़्यादा स्पीड होगी। तो सबसे ज़्यादा डेंसिटी होती है स्टील में, it mean सबसे ज़्यादा जो है स्पीड इसकी यहाँ पे होती है, कितनी होती है, 5960 metre per second. And next आता है मेल्टिंग पॉइंट ऑफ टंगस्टन। तो इन्होंने यहाँ पे इसके ग्रेस मार्क डाली थी क्योंकि अगर आप देखोगे तो इसका हाईएस्ट टेम्परेचर था ये, बट जो इसका मेल्टिंग पॉइंट है उसकी वैल्यू जो ओरिजिनल वैल्यू है वो ये नहीं थी, बट इसकी ग्रेस मार्क यहाँ पे डाली गई थी, इन्होंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे गलत कहा था। ओके, नेक्स्ट हमारे पास साउंड वेव इन नेचर। तो देखिए वही क्वेश्चन आ गया जो हमने अभी आपको पीछे बताया, साउंड वेव्स किस तरह की वेव्स होती है आपके पास, जो साउंड वेव है आपके पास वो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होती है। ओके, तो जो बी है आपके पास वो राइट आंसर है। And which of these are use in solar cell. तो सोलर सेल में वो यूज़ होता है जो लाइट के लिए काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होता है, यानी silicon. And frequency of AC supply in consumer in India. तो ये क्वेश्चन की भी स्पेशली ग्रेस दी गई थी क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा आपको पता है जो इंडिया में सप्लाई होती है वो होती है 50 हर्ट्ज़ की, बट इन्होंने एच टू लिख दिया था यहाँ पे, बट फिर इन्होंने इसको सही कर दिया था। तो ये आपके पास करंट से रिलेटेड है, अभी हम इस टॉपिक तक नहीं पहुँचे हैं, इसको भी हम करेंगे। ओके, सो बी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट हमारे पास uniform circular motion of an object is. तो अगर आपके पास कोई यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है तो यहाँ पे आपसे पूछा गया था कि किस वस्तु की एक समान वृत्ति गति इनमें से कौन सी है, यानी एकदम जो उसकी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन होगा किस चीज़ में होगा। तो जो एक्सेलरेशन मोशन है हमारे पास उसमें जो है एकदम यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जो है आपके पास प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हमारे पास न्यूटन सेकंड लॉ पूछा गया था, relation between force mass and acceleration. तो F is equal to M and A, okay, force is equal to mass into acceleration. So Newton का सेकंड लॉ था। यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं लॉ से।
नेक्स्ट हमारे पास the change in focal length. अभी हमने कल जो वीडियो की थी, सॉरी जो परसों हमने थ्योरी पढ़ी थी, वहाँ से एक क्वेश्चन था the change in focal length. तो फोकल लेंथ किसकी वजह से चेंज होती है? सिलेरी मसल्स की वजह से। नेक्स्ट हमारे पास which of the following is not the unit of energy. तो एनर्जी के यूनिट कौन से नहीं है यहाँ पे? तो जो आपके पास जूल थे, किलोवाट थे, किलोवाट आवर थे, वो सारे के सारे एनर्जी के ही यूनिट थे। बट इन्होंने जो आंसर बताया था वो बताया था न्यूटन मीटर। ओके, कि ये आपके पास एनर्जी के यूनिट नहीं है। सो ऑप्शन नंबर बी जो है आपके पास यहाँ पे इसका राइट आंसर, क्योंकि न्यूटन आपके पास फोर्स हो गई एंड मीटर आपको डिस्टेंस बता रहा है। ओके, ये आपको डिस्टेंस बता सकता है, फोर्स इंटू जो भी डिस्टेंस ये ट्रैवल कर रही है। एंड नेक्स्ट है हमारे पास वो फार्मर, एक फार्मर है जो कि moving along the boundary of a square field of a side ten metre in a forty second. एक कोई फार्मर है, उसका स्क्वायर में जो है उसका खेत है and square of a field of side ten metre and जो उसकी साइड है वो टेन मीटर एक इन फोर्टी सेकेंड। तो इन्होंने कहा है कि एक किसान दस मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार खेत की सीमा पर चालीस सेकंड में एक चक्कर लगा लेता है। चालीस मीटर है यहाँ पे एंड वो चालीस सेकंड में इसका चक्कर लगा लेता है। दो मिनट और बीस सेकंड के बाद किसान के विस्थापन की, यानी आपको यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट निकालनी है। तो डिस्प्लेसमेंट जो आपके पास आएगी वो आएगी टोटल करके। तो आपको यहाँ पे देखना है कि किसान ने कितना distance first of all travel किया है। तो अगर आप देखोगे तो दो मिनट एंड चालीस सेकेंड, तो अगर दस मीटर है ये आपके पास एंड वो इसको चलने में चालीस सेकंड लगाता है तो अस्सी में वो एक सौ बीस में, यानी दो मिनट में वो कितना निकल जाएगा आपके पास, वो इसको कवर कर लेगा। उसके बाद वो कहाँ तक होगा, यहाँ तक होगा, तो आपको इसकी डिस्प्लेसमेंट निकालनी थी, तो वो आएगी आपके पास ten raise to and root two. Okay, and next है हमारे पास, सॉरी थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गई, इन्होंने टू मिनट ट्वेंटी सेकेंड कहा है ना कि फोर। ओके, तो टू मिनट ट्वेंटी सेकेंड में आपके पास कितने होंगे, तो टू मिनट यानी वन ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी यानी वन फोर्टी, तो वन फोर्टी में आप कैलकुलेट कर पाओगे इजली में। तो वन फोर्टी यानी फोर्टी के साथ आप इसको डिवाइड कर लीजिए, आप इजली जो है पता लगा पाओगे कहाँ पे है। नेक्स्ट है हमारे पास in which one of the following heat is transfer by the process of conduction. तो कौन सा यहाँ पे प्रोसेस है जो कि हीट को फ्लो कर रहा है with the help of conduction, ये सारा हीट से रिलेटेड है। ओके, तो अगर आप देखोगे तो from sun to earth radiation के थ्रू चलता है एंड रूम हीटेड, यानी रूम में क्या होगा आपके पास एयर होती है, तो ये कन्वेंशन के थ्रू होता है। Sea freeze and land freeze, तो ये भी आपके पास जो आपके पास प्रॉपर्टी है रेडिएशन के थ्रू हो सकता है, क्योंकि जो समुंदर है एंड जल है आपके पास। बट जो for one end to spoon to other end of a spoon and dip in a hot tea, ये आपके पास कंडक्शन सॉरी कंडक्टर या कंडक्शन के थ्रू होता है। जो आपके पास चम्मच है, जब आप उसको एक चाय में डालोगे तो वो गर्म हो जाएगी। नेक्स्ट है हमारे पास a merry go merry go round at a non varying speed. अगर किसी मैरीगो की नॉन वेरिएंट स्पीड है तो एंड वो टेन मीटर पर सेकेंड है, इट इम्प्लाइज, तो वो क्या इम्प्लाइज करेगा आपके पास, वो आपके पास it is moving with the uniform velocity, वो आपके पास यूनिफॉर्म वेलोसिटी में मूव करेगा। ओके, एंड नेक्स्ट है हमारे पास speed of sound in air. तो जो आपके पास स्पीड ऑफ साउंड है एयर में वो कितनी होती है उसकी, three three one metre per second inverse. Okay, तो ए जो था इसका राइट आंसर था। तो गाइस एकदम कॉमन कॉमन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आता है infrasonic can be heard by. तो ये क्वेश्चन हमने आपके साथ जब हमने साउंड से रिलेटेड प्रॉपर्टीज़ पढ़ी तो हमने आपको बताया भी था कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते ही आते हैं। जो सुपरसोनिक है आपके पास वो तो डॉग भी सुन सकते हैं, बैट भी सुन सकते हैं, एंड ह्यूमन तो आपको पता है नॉर्मल ऑडियो बल जो होगी ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज तक उसको सुन पाएंगे। बट जो राइनोज होते हैं आपके पास वो इंफ्रासोनिक, इंफ्रासोनिक यानी जैसे भूकंप की जो तरंगें होती है इतनी कम होती है वो उनको भी सुन लेते हैं। ओके, नेक्स्ट आता है velocity time graph for uniform acceleration. तो जो आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है फॉर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, वो आपके पास किस तरह की लाइन जो है फॉर्म करता है, तो आपके पास वो कर्व लाइन जो है फॉर्म करता है। नेक्स्ट है हमारे पास a bird flying at a certain height. एक पक्षी है जो कि एक हाइट के ऊपर उड़ रहा है तो उसमें कौन कौन सी एनर्जी होगी। तो अगर आप देखोगे जब बर्ड हवा में उड़ता है तो उसके ऊपर कौन सी, एक तो काइनेटिक एनर्जी लगी है, ओके, एंड अगर आप देखो तो पहले उसके पास पोटेंशियल एनर्जी थी, तो जब वो अपने मोशन के अकॉर्डिंग चल रहा है तो उसके ऊपर काइनेटिक एनर्जी जो वर्क कर रही है, एंड उसकी पोजीशन के अकॉर्डिंग उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी भी है। So both kinetic and potential energy जो इसमें वर्क करेगी। नेक्स्ट हमारे पास आता है a person can use bifocal length. तो हमने ये आपको बताया भी था बाईफोकल लेंथ क्यों यूज़ होता है, फॉर बोथ यानी मायोपिया एंड हाइपरमेट्रोपिया के लिए। मायोपिया क्या था आपके पास, लॉन्ग ऑब्जेक्ट, एंड हाइपरमेट्रोपिया क्या थे, जो आपके पास नियर के ऑब्जेक्ट हैं वो आपको नहीं दिखते थे। ओके, एंड नेक्स्ट है हमारे पास mass of an object in air. तो ये क्वेश्चन तो हर टाइम पूछा जाता है कि आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है जिसका मास है forty K G and mass of this object in water, तो अगर आप उसको वाटर में भी डालोगे तो उसका मास कम नहीं होगा क्योंकि मास जो है कांस्टेंट होता है, तो वो आपके पास फोर्टी के जी ही रहेगा।
नेक्स्ट है हमारे पास साउंड कैन ट्रैवल। तो साउंड जो है आपके पास सॉलिड में, लिक्विड में, गैसेस में, हर जगह ट्रैवल कर सकती है। नेक्स्ट है हमारे पास a person living in Shimla observe that cooking. तो ये क्वेश्चन काफ़ी टाइम पूछा गया है कि जो अब पर्सन जो है आपके पास हाइट के ऊपर होता है तो उसे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है खाना बनाने में। इसका क्या रीज़न है? क्योंकि आपको पता है ऊपर एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है, तो रीज़न होगा क्योंकि वहाँ पे प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से जो बॉइलिंग पॉइंट है वो भी आपके पास कम हो जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास परमानेंट हार्डनेस ऑफ वाटर। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन जो थोड़ा सा केमिस्ट्री से रिलेटेड आ गए हैं। तो परमानेंट हार्डनेस किसकी वजह से होती है आपके पास? तो जो परमानेंट हार्डनेस है आपके पास वो आपके पास होती है chloride and sulphate of calcium and magnesium. तो ये क्वेश्चन तो बैक टू बैक दो तीन साल पूछा गया है। नेक्स्ट आता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने इनको गलत किया था क्योंकि उन्हें लगता है कि C S O four half H two, but यहाँ पे हाफ एच टू गिवन ही नहीं है। बट अगर आप ध्यान से देखोगे तो C S O four twice है, यहाँ पे दो प्रेजेंट हैं तो दो के साथ एक लगा है यानी मिट हाफ है। एंड नेक्स्ट हमारे पास व्हाट इज़ डी डी टी। तो डी डी टी जो है आपके पास नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट है। जब हमने केमिस्ट्री पढ़ी थी तो वहाँ पे ये देखा था, इसको भी हमने केमिस्ट्री में स्टडी किया है। And most durable metal plating on iron, तो वो आपके पास कौन सी प्लेटिंग होती थी? जिंक प्लेटिंग, जिसे हम गैल्वनाइजेशन प्रोसेस कहते हैं। तो गाइज आपने देखा होगा कि जो भी हम आपको टॉपिक्स करवा रहे हैं वो एकदम इसी से रिलेटेड हैं जो यहाँ पे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके साथ नेक्स्ट टॉपिक या नेक्स्ट पेपर जो है डिस्कस करेंगे एंड आपको वहाँ से आइडिया भी हो जाएगा कि कौन से टॉपिक पढ़ने के लिए बच गए हैं। सो आज की वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.